Hello friends, welcome to my channel Tourist Terminal and I hope you all are doing very well there. आज एक नई वीडियो के साथ आपके साथ फिर से इन्फोरमेशन जो वेलिवल इन्फोरमेशन है रिगार्डिंग वीजास के बारे में वो शेयर करूँगा. लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल आज प्लीज प्रेस बेल आइकन आज वेल ताकि आपको नोटिफिकेशन है जो मेरी वीडियो के वो भी कंटिन्यू मिलते रहें. तो शुरू करते हैं आज की वीडियो. आज की वीडियो है रश्या के यी वीजा के ऊपर. के रश्या का यी वीजा है जो आप कैसे ले सकते हैं अभी इंडियन को भी उसमें एड किया है उन्होंने. इंक्लूडिंग इंडिया, जो उन्होंने आड की हैं इस फसिल्टी के लिए. पहले आपको एक फाइल बनाके वीजा के लिए आपको पासपोर्ट देना पड़ता था, बट अब भी ऐसा नहीं है. अब भी आप खुद से अपलाई कर सकते हो. इंड वो इजी रहता है, कुछ भी नहीं है, देखा जाए तो सिर्फ सिंपली एक एप्लिकेशन फॉर्म है, जो आपको फिल अप करना है, और साथ में उसके उपर आपको एक अपनी डिजिटल जो फोटो है, वो अपलोड करना है. और कुछ भी नहीं है, सिंपली इट विल टेक ओनली फोर डेज, जी हैं दोस्तों, सिर्फ चार दिन में आपको रुशिया का वीजा मिलेगा, तो वो मैं आपको समझाता हूँ, सभी कैसी करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँगा, उस लिंक पे आप क्लिक करके सीधा उनकी जो अफिशिल रहती, उसमें सिर्फ आपकी पर्सनल डीटेल रहती हैं, और आपका पासपोर्ट नमबर, ये सब डीटेल रहती हैं, आपकी नेशनलिटी, तो वो सब आप एड़ कर सकते हो, एंड उसके बाद एक बड़ी चीज है, जो बड़ी खुशी की निउस है, वो ये है, कि इसके ल बाज सर्विस है, तो आपको सिर्फ इंटरनेट चाहिए, और इंटरनेट पे आपको वो एप्लिकेशन फॉर्म जो है, मैंने बोला, वो फिल अप करना है, अपनी एक डिजिटल फोटो अपलोड करनी है, और इसके बाद आप जस्ट वेट की जए, चार वोर्किंग डेज, जी हां, फोर वोकिंग डेज में आपको आपका वीजा है, जो वो एमेल पे वो सेंड कर देते हैं, तैन उसके बाद आप जा सकते हो रश्या, बट इसमें थोड़ी सी कंडिशन हैं, कि आप सिर्फ सेंट पीटर्जबर्ग और लेनिंगार्ड रीजन में ही जा सकते हैं, उदर तक ही आप विजिट कर सकते हो, अगर आप पूरा रश्या गूमना चाते तो पहले वाला प्रोसेस ही आपको फॉल अप करना पड़ेगा, अमबैसी में फाइल समिट करने पड़ेगी, फिर आपको वीजा वो स्टिकर पे मिलता है, ये वीजा स्टिकर वीजा नहीं है ये वीजा सिरफ आपको स्टेंप लगेगी जब आप सेंट पीडरसबर्ग में लैंड करोगे, तब ही, तो ये है इसका अपडेट जो रश्या वीजा का मैं बोर रहा था, तो बेसिकली ये 30 डेज के लिए जो है वो वैलिड रहता है, तो आप 30 डेज नहीं स्टे कर सकते, बिकरज आपका वीजा बेशक 30 डेज तक है, आप सिरफ 8 डेज, means 8 दिन रश्या में इस वीजा के उपर रह सकते हो, तो 8 दिन से ज्यादा आप नहीं रुख सकते हैं, आपका वीजा वैलिड होगा 30 डेज के लिए, बट आप 8 दिन से ज्यादा इन दो रीजिन में नहीं इसकी कंडिशन हैं जो हमको फॉलो करनी पड़ती हैं, अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो आपको डिपोर्ट किया दिया जाएगा रश्या से, तो बेसिकली हमें वो अच्छी सर्विसे दे रहे हैं, तो हमें भी उनसे उनकी कंडिशन जो रखी हुई हैं, उनको पूरा करन चाहिए, तो ये था इस वीजा के बारे में, जो भी मेरे पास information थी, इसके regarding आपको कोई भी information चाहिए, मेरा number और, you know, मेरा email address स्क्रीन पर flash कर रहा होगा अभी, तो आप उस, उससे आप मेरे को contact कर सकते हो, and मेरे पास बहुत सारी queries आती हैं, वो भी इस बार मैं clear करना चाहता हूँ, कि बहुत सारे मेरे followers मेरे को WhatsApp पे messages करते हैं, हमें Spain के लिए apply करना है, हमें Czech Republic के लिए apply करना है, हमें Italy के लिए apply करना है, क्या documents चाहिए, क्या चाहिए, मैं आप सब भी को बोलना चाहता हूँ, क्यों आगे से मैं same documents बोलूँगा आपको, जो मैंने वीडियो में बताए हैं, तो अगर आप अच्छे से वीडियो एक बार सुन ले, कि उसमें कौन से documents बताए हैं मैंने, और अगर आपके पास वो documents हैं, only then ही apply कीजिए, क्योंकि वो ही genuine documents हैं, वो ही लगेंगा, अगर आपके पास वो documents हैं, then मुझसे भी पूछने की कोई जरूरत नहीं हूँ, मैं कोई agent नहीं हूँ, कोई consultant नहीं हूँ, मैं आपको सिर्फ guide करता हूँ, जो भी embassy की requirement होती है, direct, किसी से पूछ के नहीं बताता, किसी से, you know, मेरा कोई link नहीं है, मेरे से ये भी पूछे जाता है कि आपका कौ language का बहुत issue है, लोग मेरे को बोलते हैं, आप Hindi में बोलते हो, English में नहीं बोलते हो, English में बोलते हो, Punjabi में नहीं बोलते हैं, so आपको clear करने जरा जाता हूँ, कि मुझे Punjabi भी बोल सकता हूँ, मुझे Punjabi भी आती है, Hindi भी आती है, English भी आती है, and if you have any questions, you can ask me in your language, आप कोई भ subscribe as well as like and thanks for your time, if you do have any questions and queries, please do not hesitate to ask me whenever you want.